जैसे कि आप देख सकते हैं ये है भृंगराज प्लस तेल, यानी कि भृंगराज प्लस ऑयल हिंदी में भी लिखा हुआ और इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। और इसको जब कोवर से निकालेंगे तो इसका बोतल भी किस तरह का है आप देख सकते हैं, कचकारा का बोतल है और इस पर भी लिखा हुआ है भृंगराज प्लस, bhringraj प्लस तेल और पर ऑयल। और इसमें देख सकते हैं इमेज में इतना अच्छा दर्शाया गया है कि हेयर जो है, बाल का ग्रोथनेस जो है कितना अच्छा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बोतल में क्या-क्या मिला हुआ है। यहाँ पर रीठा मिला हुआ है। रीठा आप जानते हैं कि बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। एलोवेरा मिला हुआ है, आंवला मिला हुआ है, सिकाकाई मिला हुआ है, नीम मिला हुआ है, भृंगराज मिला हुआ है। ये सभी बालों का ग्रोथनेस को झरना रोकता है, टूटना रोकता है, डेंड्रफ रोकता है, रूसी जो भी हो गया है, बालों का स्किन के अंदर जो भी प्रॉब्लम हो गया वो सबको ठीक करके बालों को एकदम मजबूत में मजबूत, घना में घना बनाता है और बालों को शाइनिंग देता है और मजबूत में मजबूत बनाता है। ये भृंगराज प्लस ऑयल बहुत ही अच्छा ऑयल माना जाता है। जैसे कि आप जानते हैं किसी भी डॉक्टर और आयुर्वेद डॉक्टर के बारे में बता रहे हैं, किसी भी आयुर्वेद डॉक्टर बोलते हैं कि भृंगराज लगाओ, एलोवेरा लगाओ, सिकाकाई लगाओ, तो क्यों बोलते हैं? ये जानते हैं कि bhringraj oil जो है काफ़ी अच्छा ऑयल हो माना जाता है और bhringraj oil लगाने से क्या होता है कि बालों का झड़ना, टूटना, रूसी, डेंड्रफ, दो मुँह बाल सभी को दूर करके और बालों को मजबूत में मजबूत, घना में घना बनाता है। इसलिए बोला जाता है कि bhringraj oil लगाओ। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं हाईलाइट में यहाँ पर लिखा भी है कि किसके किसके लिए ये यूज़ कर सकता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर मैन एंड वुमेन, यानी कि कोई भी जेंट्स और महिला कोई भी लगा सकता है। और suitable for all hair type, यानी कि ये सभी प्रकार के बालों में एकदम आसानी से लग जाता है और कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। और ये किस चीज़ का ऑयल है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ anti dandruff, anti hair fall और हेयर स्ट्रेनिंग, यानी कि आपके बाल में रूसी हो गया है और बाल झड़ रहे हैं और बाल सीधा नहीं है, उसके लिए यह है। और सल्फेट फ्री है, सल्फेट एक हानिकारक केमिकल है, आप जानते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिखाया है कि फॉर hair growth और उसके बाद में डेंड्रफ और हेयर फॉलिकल्स, ये तीन इमेज में बताया गया है कि किस तरह का हेयर में आपको बेनिफिट होगा।
अगर आपके आगे से झड़ रहा है उसमें भी आपका बेनिफिट देगा, बालों को उगाएगा और रूसी हो गया है वो रूसी को दूर करेगा और बालों को ग्रोथनेस देगा, यानी कि बालों को तेज़ी से बढ़ाएगा और घना बनाएगा, मजबूत मजबूत बनाएगा। जहाँ बाल नहीं है वहाँ तीन चार महीना लगाने के बाद आपको वहाँ से भी बाल को रीग्रोथ करता है। मगर यहाँ पर लिखा नहीं है, मगर मेरे अंदाज से bhringraj oil जो है रीग्रोथ करता है और काफ़ी अच्छा ग्रोथनेस देता है और बाल को तो मजबूत में मजबूत, घना में घना बनाता है। इसको कैसे यूज़ किया जाए वो भी बताया गया। सो thank you. कोई भी चीज़ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं।